A person X wants to distribute some pens among six children A, B, C, D, E and F. कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया वो हम क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त देखेंगे। यहाँ पे हमें निकालना क्या है, what is the minimum number of pens X should buy so that the number of pens each one gets is an even number. कितने minimum number of pens X को खरीदने चाहिए जिससे कि सभी को जो पेन बांटे वो इवन नंबर्स में हो, मतलब टू फोर सिक्स एट ऐसे करके। तो आइए सॉल्व करते हैं। सो क्वेश्चन का स्टार्ट मैंने पढ़ा था, अब डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुआ है। मान लीजिए suppose A gets twice the number of pens received by B. A के पास दो गुने पेन है बी के मुकाबले, ओके। ए के पास टू इंटू बी पेन्स है। Three times that of C, C से थ्री टाइम्स ज़्यादा है। Four times that of D, four times D से ज़्यादा है, फाइव टाइम्स ई से और सिक्स टाइम्स एफ से। सो ऐसे आ गया। तो हमें क्या निकालना है कि एक्स को कितने पेन खरीदने चाहिए कि वो सभी को इवन नंबर में बांट सके। तो बेसिकली हम यहाँ पे क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे टू थ्री फोर फाइव सिक्स का। तो क्या आ जाएगा एलसीएम, आपको शायद निकालना आता हो, अगर आपको नहीं आता है तो आप बोल सकते हो कमेंट सेक्शन में, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, ओके। तो एलसीएम आ जाएगा यहाँ पे सिक्सटी। तो इसका मतलब क्या हुआ, A must have pens in multiple of sixty. A के पास सिक्सटी के मल्टीपल्स में पेन होने चाहिए, तभी ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो पाएंगी, ओके। देन अगर ए के पास मान लें हम सिक्सटी ही पेन्स हैं, ओके, फर्स्ट कंडीशन में, तो यहाँ पे दिक्कत क्या आ जाएगी, ये टू इंटू बी ये सारे इवन नंबर्स हो जाएंगे, ओके। बट जब ये फोर इंटू डी आएगा ना, ये जो ए के पास चार गुने ज़्यादा पेन है डी के मुकाबले, तो यहाँ पे डी के पास कितने पेन होंगे, सिक्सटी बाई फोर करके हम निकालेंगे जो कि फिफ्टीन आएगा, वो एक ऑड नंबर होगा, तो ये गलत हो गया। तो इसका मतलब क्या होगा, ए के पास एक सौ बीस पेन अगर मान लो आप, अगर ए के पास वन ट्वेंटी पेन आपने मान लिए तो सारी कंडीशन सेटिस्फाई हो जाएंगी। फिर यहाँ पे बी के पास कितने आ जाएंगे, A by two means sixty, C के पास ए बाई थ्री पेन्स आ जाएंगे means one twenty by three forty, D के पास one twenty by four means कितने आ जाएंगे थर्टी, ई के पास one twenty by five means twenty four and F के पास one twenty by six means twenty pen आ जाएंगे। ये मैंने लिख दिए हैं यहाँ पे, ओके। आप सभी को प्लस कर लो, वन ट्वेंटी प्लस सिक्सटी वन एट्टी होता है, फिर प्लस फोर्टी करोगे टू ट्वेंटी हो जाएगा, प्लस थर्टी टू फिफ्टी, प्लस यहाँ पे करोगे twenty four two seventy four and ये टू नाइन्टी फोर हो जाएगा। तो टोटल पेन्स कितने खरीदने चाहिए एक्स को, मिनिमम नंबर ऑफ टू नाइन्टी फोर। अब इसके मल्टीपल्स में कितने खरीद सकता है, बट मिनिमम पूछा था तो मिनिमम टू नाइन्टी फोर पेन्स होने चाहिए। So the correct answer here is C, that is two ninety four.